Good morning student, I am going to teach new chapter types of clothes, यानी कपडों के प्रकार. Why do we need clothes? हम कपड़े क्यों पहनते हैं? आज हम कपड़े कहारे बताएंगे कि हम कपड़े क्यों पहनते हैं? Clothes are born to cover our body. हमारे शरी को ढखने के लिए कपड़े पहने जाते हैं. We wear clothes to protect ourselves from heat, cold, dust, rain and insects. हम कपड़े पहनते हैं, कपड़े हम रक्षा करते हैं, heat, गर्मी से, ठंडी से, dust, धूल से, rain, बर्षा से, insect, कीट, नाचक से. Clean and iron clothes make us look smart. साफ और iron, प्रेस करे कपड़े, पहने से हम smart दिखते हैं. We wear different clothes in different season. वीवाने हम, वीवाने पहनते हैं, different means अलग-अलग, close means कपड़े in different season, अलग-अलग मौसम में. आपने देखा होगा, जो गर्मी आती हैं, तो हम cotton के कपड़े पहनते हैं, और जब ठंडी आती हैं, तो हम winter यानि, तो हम woolen clothes पहनते हैं, और जब बारिश होती हैं, तो हम rain coats और umbrella का यूज़ करते हैं. In summers, we wear light color cotton clothes. गर्मी में हम हलके रंग के कपड़े पहनते हैं, हलके और cotton के कपड़े पहनते हैं, यानि, सूती. They keep us cool. ये हमें ठंडा रखते हैं and absorb our sweat. और हमारे पसीने को सोक लेते हैं. We get cotton from cotton plant. हमें cotton कहां से मिलते हैं? Cotton plant से. Okay, thank you children.